राधे कृष्णा, मेरा नाम है Dr Prateek chauhan. तो मैंने पिछली वीडियो में आपसे बात की थी ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का संबंध मैंने आपको बताया था कि हमारे स्किन के साथ ऑक्सीजन का क्या संबंध होता है। अभी सितंबर का मौसम चल रहा है, अक्टूबर में आप जितने भी लोग हैं और जो भी कुछ आप कर रहे हैं तो आपकी स्किन में फ़र्क आना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन उसके साथ में एक समस्या आपके सामने और आएगी कि फिर विंटर्स स्टार्ट हो जाएंगे। तो फिर विंटर्स में आप अपनी स्किन का ध्यान कैसे रखेंगे वो हम आपको बताएंगे। और आ, जो भी हमारे पास में हज़ारों पेशेंट हैं उनके एक्सपीरियंस से आपको बताएंगे कि विंटर्स में आप अपनी त्वचा को ठीक करने के लिए, उसको हेल्दी रखने के लिए, पिगमेंटेशन को ठीक करने के लिए आपने क्या करना है। ठीक है, पिछली वीडियो में मैंने जिक्र किया था कि मैंने अपने फेस पर इधर राइट साइड में, आपने मेरी वीडियो में देखा होगा कि पहले यहाँ पर एक मार्क था। मुझे कई लोगों ने टोका भी, जो लोग मेरी वीडियो पहली बार देख रहे थे उन लोगों ने ये कहा कि पहले अपना खुद का तो आप ठीक कर लीजिए, फिर बाद में दूसरों को सलाह देना। तो मेरे यहाँ पर आ, मार्क था पिगमेंटेशन का, यहाँ से लेके और यहाँ तक, इस एरिया तक। ठीक है, अभी देखिए इसमें कोई भी फ़िल्टर नहीं लगा हुआ है, तो मेरी स्किन ऐसी ही है जैसे ही आपको दिखाई दे रही है। ओके, तो उस समय भी मैंने कोई फ़िल्टर का यूज़ नहीं किया था, तो उस समय बिल्कुल क्लियरली दिख रहा था यहाँ पे कुछ है। पेशेंट भी जो आए थे उन्होंने भी कहा था कि ये चेहरे पर क्या है, उन्होंने भी देखा था, काफ़ी डार्क निशान था। मैंने कहा था कि मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि मैंने क्या किया था, ये क्यों हुआ था और कैसे मैंने इसको ठीक किया। उसके आगे मैं आपको बताऊंगा कि पिगमेंटेशन को ठीक करने के लिए आपको किन बातों का बहुत ज़रूरी ध्यान रखना है और कैसे आप इसको फास्ट ठीक कर सकते हैं, वो चाहे डाइट हो, चाहे दिनचर्या हो, चाहे मेडिसिन हो आपकी, वो सब चीज़ें। ठीक है, तो सबसे पहली बात कि यहाँ पे क्या हुआ था, तो मैंने केवल ये जानने के लिए कि पिगमेंटेशन वाले पेशेंट वो कैसा फील करते हैं, एक्चुअल में जिसको प्रॉब्लम होती है वो ही फील करता है। ठीक, तो जिसको प्रॉब्लम होती है केवल वो ही फील करता है, बाकी सब लोग तो यही कहते हैं कि चलिए ठीक है, हम आपकी परेशानी अच्छे से समझते हैं, लेकिन समझता कोई नहीं है, सिर्फ कहने की बातें होती हैं। केवल मैंने ये जानने के लिए कि पिगमेंटेशन के जो पेशेंट होते हैं वो अपने आप को कैसा फील करते हैं, मैंने यहाँ पर स्टेरॉइड अप्लाई करना शुरू किया था यहाँ पर, और उसके बाद में मैं निकला तेज़ धूप में। तो जाहिर सी बात है स्टेरॉइड मैंने केवल हाफ चेहरे पर यूज़ किया था, इधर के नहीं इधर के चेहरे पर, और उसके बाद में मेरा यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा का पूरा ये बर्न हो गया था, काला हो गया था उस समय। ठीक है, तो जब वो काला हो गया, बर्न हो गया, रेड हो गया, तो मैं समझ में आ गया कि अब मुझे रुक जाना चाहिए यहाँ पर, मैं वहाँ पर रुक गया। ठीक है, अब जब वो हो गया तो जाहिर सी बात है कि चेहरा बहुत गंदा लग रहा था उस समय। मुझे भी लगा देख के खुद को कि चेहरा कितना गंदा लग रहा है इसमें, ठीक है। लेकिन मुझे इतना पता था कि ये ठीक हो जाएगा, पता था। मतलब मैंने ऐसा नहीं सोचा कि मैं टेंशन में नहीं आया। देखो, अब जो मैं आगे बात करने वाला हूँ वो आप सब लोगों के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने इसको कैसे ठीक किया वो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। लेकिन वो मैं बताऊँगा आपको थोड़ा सा रुक के। पहले तो हम ये बता दें कि आ, आपको किस तरह से ठीक करना है और प्रॉब्लम किस किस क्या होती है आपको ठीक करने में, इसको क्यों नहीं ये ठीक हो पाता, पहले हम उस पर डिस्कस कर लेते हैं। फिर मैंने इसको कैसे ठीक किया एक महीने के अंदर, वो मैं आपको भी बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए, पिगमेंटेशन में क्या होता है, हमारी स्किन की पांच लेयर होती हैं, आपको पहले बताया, पांच लेयर होती है ऊपर से लेके अंदर तक, ठीक है। मुख्यतः हम इसको तीन लेयर में डिवाइड कर लेते हैं। पहली लेयर आपकी ऊपर की लेयर हो गई, सेकंड लेयर आपकी बीच की लेयर हो गई, एंड थर्ड लेयर आपकी सबसे लास्ट की लेयर हो गई, ठीक है। तो हम केवल स्किन की तीन लेयर को मान के चलते हैं, पांच लेयर का कॉन्सेप्ट वहाँ से निकाल देते हैं। पांच लेयर में कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो तीन लेयर, सबसे ऊपर की, मिडिल एंड सबसे लास्ट, ठीक है। उसके बाद में हमारी मसल्स आना स्टार्ट हो जाती हैं। तो सबसे ऊपर की स्किन में क्या प्रॉब्लम होती है कि पिगमेंटेशन नहीं जाता। सबसे ऊपर की स्किन पहली बात तो आपकी थिन हो जाती है, पतली हो जाती है, डैमेज हो जाती है, अपनी साइकिल को पूरा नहीं करती, पील ऑफ सही समय पर नहीं होती है, जिसकी वजह से अपर लेयर भी आपकी ठीक नहीं हो पाती, और जब तक अपर लेयर आपकी ठीक नहीं होगी तब तक पिगमेंटेशन नहीं जाएगा। सेकंड थिंग, बीच वाली लेयर जो कि हमारी प्रोटेक्टिव लेयर होती है, जिसको सम टाइम हम कोलेजन लेयर भी बोल सकते हैं। कोलेजन कोलेजन हम बहुत पढ़ते हैं, प्रोटीन होता है, तो बीच की लेयर वो होती है, वो हमारे त्वचा को प्रोटेक्ट करने का काम करती है, वो हमारी त्वचा को हाइड्रेट रखने का काम करती है। सम टाइम स्टेरॉइड लगाने के बाद में, धूप में निकलने के बाद में जब हमारी ऊपर की त्वचा डैमेज हो जाती है तो वो भी साथ में डैमेज हो जाती है, क्योंकि जो हमारी ऊपर की प्रोटेक्टिव लेयर है वो तो हट गई अपने ना ऊपर से। अब जब ऊपर की लेयर हट गई तो अंदर की लेयर भी डैमेज हो जानी है, क्योंकि वो तो और ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तभी तो अंदर होती है ना वो, क्योंकि वो सेंसिटिव है, इसलिए भगवान ने उसको ऑटोमेटिकली एक प्रोटेक्शन लेयर दी है। आपने प्रोटेक्शन लेयर उतार दी स्टेरॉइड लगा के, डैमेज कर लिया उसको, तो अंदर की लेयर तो ऑटोमेटिकली डैमेज होनी है, या फिर कुछ शरीर के अंदर बीमारियां चल रही होती हैं जिसकी वजह से वो डैमेज हो जाती है, ठीक। थर्ड थर्ड आपकी लेयर होती है सबसे लास्ट वाली, जहाँ पर हमारे होते हैं मेलेनोसाइट सेल्स। मेलेनोसाइट सेल्स जिनसे मेलेनिन ज़्यादा बनता है। मेलेनिन अभी किन्हीं कारणों से ज़्यादा बन बनता है जिसकी वजह से पिगमेंटेशन होती है। तो यहाँ पे तीन कॉन्सेप्ट आपको समझ आएगा। जो सबसे लास्ट लेयर होती है वहाँ पे मेलेनिन सेल्स होती हैं, जिसमें से मेलेनो मेलेनोसाइट सेल्स होती हैं, जिसमें से मेलेनिन निकलता है और मेलेनिन आपके त्वचा को रंग देता है। आपके स्पेसिफिकली इसी जगह से मेलेनिन ज़्यादा निकल रहा है जिसकी वजह से यहाँ पे काला हो रहा है। मान लीजिए अगर मेलेनिन मेरे यहाँ से ज़्यादा निकले तो ये काला हो जाएगा, ठीक। मेलेनिन अगर यहाँ से निकलना बंद हो जाए तो ये सफ़ेद हो जाएगा।
ठीक है, आपने देखा होगा कि मेरी आ, कुछ समय पहले मेरी हथेलियाँ भी ब्लैक हो गई थी। आ, वो इस वजह से कि मेरा रूटीन बहुत हेल्दी था, इसलिए उसको भी मैंने कैसे ठीक किया और जो मुझे प्रॉब्लम हुई थी उसको मैंने कैसे ठीक किया, विद रिपोर्ट्स आपके साथ मैं शेयर करूँगा, ठीक है, आने वाली वीडियो में कि क्या हुआ था और रिपोर्ट्स कैसे उसको भी ठीक किया, रिवर्स कैसे किया उसको, तो वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूँगा। बहुत ही नॉलेजफुल रहेगी वो वाली वीडियो भी, खास करके उन लोगों के लिए जिनको डायबिटीज़ है और जो उससे सफ़र कर रहे हैं और रिवर्स नहीं हो पाती है उनसे, जबकि मैंने तो विदाउट मेडिसिन और विदाउट एनी डाइट उसको रिवर्स किया है। कैसे किया है वो मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में। तो पहली चीज़ तुमने यहाँ तीन लेयर पढ़ी। दूसरे अगला जो आता है आता है वो स्ट्रेस, आपके शरीर का स्ट्रेस। स्ट्रेस आप लेते हैं, मैं बताऊंगा अब जब मैंने आपको खुद को कैसे ठीक किया, इन सब के बारे में चर्चा करूंगा। बॉडी के फंक्शन, बॉडी के फंक्शन जैसे फॉर एग्जांपल लाइक आपका ऑक्सीजन प्रॉपर मात्रा में स्किन को मिलना, आपकी स्किन में सप्लाई होना, प्रॉपर ऑक्सीजन, प्रॉपर न्यूट्रिशन, ठीक है। बॉडी फंक्शन में क्या आता है, प्रॉपर ऑक्सीजन मिलना शरीर को, प्रॉपर न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन मतलब जैसे कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम, इन सब की डिफिशियंसी मतलब कमी होना या फिर बहुत अधिकता में होना, पॉइजनिंग होना। तो ये सभी फंक्शन मुख्य तौर पे आपको परेशान करते हैं और इसलिए आप ठीक नहीं हो पाते। और जब तक आप इन पे एक एक फंक्शन पे आप ध्यान नहीं दोगे, आपकी पिगमेंटेशन ठीक होना मुश्किल काम है। ऐसा नहीं है कि ठीक नहीं होगी, हो जाएगी, लेकिन मुश्किल काम है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको तीन तरीके से ठीक कर सकते हैं, बहुत आसान है, तीन तरीके से। तो दूसरा पॉइंट है इसमें कि दूसरा तरीका क्या है इसको ठीक करने का, आपकी proper diet and proper nutrition and आपका डेली हेल्दी रूटीन, जो कि हेल्दी साइरस नाम का चैनल है जो कि बहुत अच्छे से आप लोगों को गाइड करता है, तो आप वो डाइट फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो सेकंड नंबर पर आ गया आपका डाइट, आपका प्रॉपर न्यूट्रिशन एंड आपका डेली प्रोटीन, ठीक है। कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है जिनको हाइपर एसिडिटी होती है या फिर लीवर सही तरीके से फंक्शन नहीं करता है, डाइट गर्मी कर देती है, हैवी डाइट होती है, तो साथ में वो लीवर का टॉनिक ज़रूर लें साथ में, ठीक है, क्योंकि डाइट वो अच्छे डाइट है, ख़राब डाइट नहीं है। थर्ड नंबर पे आता है, अभी आप सोचोगे मैं पहला नंबर कहाँ गया कि आप इसको कैसे ठीक करना है, पहले नंबर मैं बताऊंगा अभी बाद में। पहले सेकंड थर्ड ये डाइट का ऑप्शन आ गया, तीसरा वाला आ गया आपकी मेडिसिन, सही तरीके से मेडिसिन की आपकी स्किन की जो डैमेज हुई है वो रिपेयर आपकी हो जाए, स्किन की साइकिल आपकी ठीक हो जाए, और जो बॉडी के फंक्शन है, फॉर एग्जांपल आप सारा का सारा न्यूट्रिशन तो आप ले रहे हो, प्रॉपर डाइट आप ले रहे हो, बट शरीर को नहीं लग रहा वो। अभी आप कहेंगे ना कि हम तो प्रॉपर डाइट ले रहे हैं, हम छः महीने हो गया, साल भर हो गया, बट शरीर को तो नहीं लग रहा ना, हमारे शरीर को कैसे लगाएं, तो वहाँ हेल्प करती है आपकी मेडिसिन। अगर मेलानिन बन रहा है किसी और वजह से आपके शरीर के अंदर, तो वहाँ हेल्प करती है मेडिसिन आपकी। बाकी सारा फंक्शंस जो मैंने आपको बताया है ये आपको कंट्रोल करेगा डाइट, ठीक है। तो ये दो फैक्टर, मतलब ये दूसरा और तीसरा पॉइंट था। अब पहला पॉइंट क्या है, पहला पॉइंट है कि आप बिलीव करते हैं या फिर आप बिलीव नहीं करते हैं कि ये ठीक हो जाएगा। आप कहते हैं मुझे पूरा यकीन है कि ये ठीक हो जाएगा, लेकिन पता है इस सेंटेंस में क्या है, जब कहते हैं ना कि मुझे पूरा यकीन है कि ये ठीक हो जाएगा, इसका मतलब कहीं ना कहीं डाउट भी तो है अंदर कि ये ठीक नहीं होगा, और डाउट यकीन से गहराई से है। आप ऐसा बोले ना कि मुझे पता है ये ठीक हो जाएगा, I know, और ऐसा भी क्यों सोचना कि आ, मुझे पता है ठीक हो जाएगा, आप ऐसा सोचना कि ये तो ठीक ही है, this is already fine, मेरे चेहरे पर कुछ नहीं हो रखा है, I am absolutely fine, ठीक। और जब मेरे चेहरे पर ये हुआ था और एक बार कोई आया था घर पे मिलने के लिए, तो उसने मुझे टोका भी कि चेहरे पे क्या हुआ है, और वो बंदा मुझे नहीं जानता, ठीक है, इवन उसको ये भी नहीं पता कि मैं डॉक्टर हूँ। वो बंदा मैंने उसको ज़िंदगी में पहली बार देखा, ठीक है, और वो मुझे सलाह देने लगा कि आप ऐसा करो, आप वैसा करो, आप वैसा करो, ये करो, वो करो, कि इससे आप ठीक हो जाओगे। मैंने उसको सिंपल कहा कि मेरा चेहरा है, आपको इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, चाहे बिगड़े चाहे ठीक हो, ठीक है। तो थोड़ा सा र्यूड होना पड़ता है लोगों के साथ में, जब तक आप र्यूडनेस नहीं दिखाओगे लोगों के साथ में, वो आपको परेशान करते रहेंगे। मैंने सिंपल इससे इतना कहा कि मैंने उससे कहा कि केवल ये, ठीक है, तो उसने कहा, उसने फिर कुछ नहीं कहा, फिर वो चला गया, ठीक है, क्योंकि उसने देख लिया था आंखों में कि नहीं बात करनी चाहिए। हुँ? तो ये एटीट्यूड आपका होना चाहिए, because मुझे पता था कि ये ठीक है, ये ठीक हो जाएगा, कोई इसमें ऐसा नहीं है कि ये ठीक नहीं होगा। तो वन मंथ में मैंने इसको कैसे ठीक किया? मैंने कुछ नहीं किया, ना तो मैंने घी लगाया, ना तेल लगाया, कुछ नहीं किया। हाँ, धूप में मैं बस नहीं निकला, धूप में निकलने का मेरा काम भी नहीं होता है। पूरे महीने में मैं चार या पाँच बार धूप में गया होऊंगा, वो भी बहुत तेज़ धूप में नहीं। मुझे नहीं याद कि मैं बहुत तेज़ धूप में कभी गया था। मैं अंदर रहा और ये ऑटोमेटिकली टाइम के साथ ठीक होता चला गया, ठीक है। न्यूट्रिशन मेरा वही रहा, जबकि आप लोग जानते हैं कि मैं अंदर से भी पूरी तरह फिट नहीं हूँ, बीमार हूँ। मेरे अनहेल्दी रूटीन की वजह से बाईस बाईस बीस बीस घंटे काम करना, वो रूटीन जब मेरा था पिछले तीन महीने, तो उस वजह से मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो गया था। आपने देखा भी है मेरा कितना वेट लॉस हुआ है, सिक्सटीन के जी, सोलह किलो वेट एक महीने में लूज़ किया था जब मैं बीमार हुआ था, ठीक है। तो सिक्सटीन के जी वेट लॉस करना अपने आप में मायने रखता है, है ना। तो अभी भी मतलब उसमें मेंटेन है, अभी तो फोर्टीन के जी वेट मेरा लॉस है, मतलब जो पहले था अभी भी उससे फोर्टीन के जी कम है, तो अभी बट स्टेबल है, है ना। और अपने आप को मैं फिट महसूस करता हूँ। हो सकता है पहले मैं ठीक था, अभी पेट वेट सब अंदर चला गया। तो मैंने कुछ नहीं किया, ना मैंने कोई डाइट ली प्रॉपरली, ना मैंने कोई हाँ स्ट्रेस नहीं लिया। बस मैंने स्ट्रेस में क्या था, मैं जानता हूँ कि स्ट्रेस लेने से कुछ फ़ायदा था, कोई फ़ायदा था क्या, ठीक होता तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, है ना।
तो साथ में मेरा एटीट्यूड भी वही था, ये वाला, ओके। तो ठीक होता तो कोई बात नहीं, ठीक हो गया तो भी कोई बात नहीं, है ना। अभी आप बोलोगे कि आपका तो ठीक हो गया इसलिए आप ऐसा बोल रहे हो, लेकिन वाकई में वैसा था, नहीं ठीक होता तो भी कोई बात नहीं, ठीक। तो ना ही मैंने कोई डाइट फॉलो की उसमें, ना ही कोई मेडिसिन खाई, केवल मैंने क्या किया, मैं धूप में नहीं गया, मैंने वो चीज़ें नहीं खाई जो मुझे अनहेल्दी बनाती हैं। हाँ, मैंने सफ़ेद चावल खाए, मैंने चाय पी, ठीक है, चाय मैंने बीच में छोड़ दी थी बट मैंने चाय पी, मैदा की चीज़ें भी खाई और फास्ट फूड भी खाए। और मुझे ध्यान है कि मैंने उस समय फास्ट फूड भी मैंने ज़्यादा खाए थे और टेंशन नहीं ली, ठीक। टेंशन एक प्रतिशत, मतलब मैं तो भूल ही गया था मेरे चेहरे पर कुछ है क्या, ठीक है। सुबह उठता था, बस बाल बनाने के लिए शीशे में देखता था, चेहरे को भी नहीं देखता था इवन। मैं भूल ही गया था कि मुझे कुछ है क्या। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भूल जाना कि आपके चेहरे पर कुछ है भी क्या। पता आप लोग क्या करते हैं, आपको ना हमेशा याद रहता है कि मेरे चेहरे पर ये चीज़ है, और अगर आप भूलने की कोशिश भी करते हो तो लोग आपको याद दिला देते हैं। तो लोगों के साथ तो हमेशा वही एटीट्यूड रखिए ये वाला, ठीक। अपना है, बुरा लग जाएगा तो उसको बोला कि भाई प्लीज़ इसके बारे में जिक्र मत करना प्लीज़, है ना। और कोई अनजान है और वो आपको बार बार छेड़ रहा है तो फिर उसके लिए ये वाला एटीट्यूड, अपना है तो हाथ जोड़ के, पराया है तो बस ये, ठीक। तो आप इसको भूल जाइए कि आपको चेहरे पर कुछ है भी क्या। जब भूल जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपका स्ट्रेस कम हो जाएगा। भूलने का मतलब ये है कि ऑल is good, सब कुछ ठीक है, सब कुछ फाइन है, I am all, I am perfect, I am beautiful, सब कुछ ठीक है और खुश रहिए, है ना। ये मत सोचिए कि ये ठीक हो जाएगा, ये मत सोचिए कि मुझे ऐसा विश्वास है कि डॉक्टर साहब मुझे ठीक कर देंगे, मुझे ऐसा विश्वास है कि डाइट मेरे को ठीक कर देगी। हाँ, जो चीज़ है वो आप करते रहिए, अनहेल्दी खाना ज़रूरी है क्या, लेकिन इसको भूल जाइए, ठीक है। भूलना ही सबसे ज़रूरी है इसको ठीक करने के लिए। एक दिन मैंने देखा कि अरे चेहरे पर तो कुछ भी नहीं है, एक दिन गायब हो गया, मुझे पता भी नहीं लगा कि वो कब गायब हुआ, वो, वो मतलब बीस दिन में गायब हुआ, एक महीने में गायब हुआ, कब वो चला गया मुझे ये भी नहीं पता, क्योंकि मैंने अचानक से देखा अरे कहाँ गया, ये तो सब कुछ क्लियर हो गया, है ना। तो ये चीज़ तो आपके साथ भी ऐसा होना चाहिए कि अचानक से गायब गायब हो जाना चाहिए और आपको पता भी लगना चाहिए कि ये क्या हुआ आपके साथ में, आखिर कैसे ये गायब हुआ, ठीक है। तो कोशिश करूँगा मैं पूरी पूरी एक हफ्ते में आपके लिए चार वीडियोस लेके आऊँ, ठीक है, और जिनमें से तीन, तीन वीडियो पिगमेंटेशन की हो और एक वीडियो अलग से इन्फॉर्मेशन देने के लिए हो, क्योंकि पिगमेंटेशन के अलावा भी बहुत सारियाँ बीमारियाँ हैं शरीर के अंदर जिन पे फोकस करना ज़रूरी है, जैसे कि डायबिटीज़ है। अब हम डायबिटीज़ के टॉपिक पर चर्चा करना शुरू करेंगे। हम्म, तो आपके आसपास में या फिर आपके फैमिली में कोई तो डायबिटीज़ का पेशेंट होगा तो उनको इस चीज़ में हेल्प मिल जाएगी कैसे इसको ठीक करना है without any medicine, without any proper diet, कैसे, ठीक है। स्टार्टिंग में हमें क्या करना है, कैसे रिपोर्ट को चेक करना है, कितने महीने बाद में हमने रिपोर्ट करनी है, डायबिटीज़ हमने कब चेक करनी है, H B A one C test हमने कब कराना है, सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें क्या है कि अपने आप को भूल जाना कि कोई मुझे प्रॉब्लम है भी या नहीं भी। ऐसा बिलीव नहीं करना कि ये ठीक हो जाएगा, ऐसा बिलीव नहीं करना ये पिगमेंटेशन तो ठीक हो जाती है, ये बिलीव करना मुझे तो कुछ है नहीं। और, और ऐसा भी मत सोचना कि हाँ डेली डेली आप इस चीज़ को बोलो मुझे तो कुछ है नहीं, मुझे तो कुछ है नहीं, मुझे तो कुछ है नहीं। इसका मतलब क्या, जब आप ऐसा बोल रहे हो ना मुझे तो कुछ है ही नहीं, इसका मतलब ये भी आप जान रहे हो कि आपको कुछ है, वरना ऐसा बोलने की ज़रूरत ही क्या पड़ी कि मुझे तो कुछ है ही नहीं, है ना। सोचो इस चीज़ को, आखिर आपको ऐसा बोलने की ज़रूरत पड़ ही क्यों रही है कि मुझे कुछ नहीं है, मैं सब कुछ ठीक है। क्यों? क्योंकि आप अपने मन के अंदर जान रहे हो कि नहीं यार कुछ भी ठीक नहीं है, ये तो है। तो ये भी नहीं बोलना, ठीक। कुछ बोलना ही नहीं है, कुछ सोचना नहीं है, <laughs> बस लाइफ को एंजॉय करो, ठीक। मैं प्रार्थना करूंगा कि आप सभी लोग जल्दी स्वस्थ हो जाएं। परमात्मा सभी का भला करे।